चलिए आइए समझिए। देखिए रिफ्लेक्शन क्या चीज होता है, प्रतिबिंब क्या होता है। प्रतिबिंब दो तीन टाइप के होते हैं। एक तो प्रतिबिंब का ये टाइप होता है, ध्यान रखिएगा। प्रतिबिंब में जब तक अक्ष दर्पण बनेगा तब तक मान में कोई नहीं आएगा, बस क्वाड्रेंट के हिसाब से साइन बदल जाएंगे, ठीक है। अब देखिए अगर पॉइंट यहाँ है पाँच कोमा माइनस चार, अगर आपसे कोई कह दिया कि इसका, इसका प्रतिबिंब एक्स अक्ष के रेस्पेक्ट में क्या होगा, अगर एक्स अक्ष के रेस्पेक्ट में इसका प्रतिबिंब पूछेगा तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर दर्पण ऊपर है तो प्रतिबिंब और ऊपर बनेगा, यानी ये इसका प्रतिबिंब फर्स्ट क्वाड्रेंट में चला जाएगा, जहां दोनों के दोनों क्या होंगे, पॉजिटिव हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन में हमें यह कह देता कि इसका प्रतिबिंब बताइए वाई अक्ष के रेस्पेक्ट में, क्या कहते, इसका प्रतिबिंब वाई अक्ष के रेस्पेक्ट में, तो कोई दिक्कत नहीं है, इधर वस्तु है ना, मतलब वस्तु से इधर दर्पण है और इधर प्रतिबिंब बनेगा, यानी कि इसका प्रतिबिंब बनेगा माइनस पाँच कोमा माइनस चार। तो एक तरीके से आपने ये देखा, इस चीज को समझा कि कभी भी ऐसा सिचुएशन आ जाए कि दर्पण हमारा एक्सिस बने तो वैसी कंडीशन में वैल्यू में कोई चेंज होता है। लगाइए गेट तो देखिए यहां पर तो इसको समझिए, क्या हुआ, x बराबर दो, x बराबर दो पर पांच कोमा छह का प्रतिबिंब क्या होगा।
प्रतिबिंब क्या होगा, समझिए। आज आपको अलग से दे दिया गया है, ये है आपका क्वाड्रांट, आज दर्पण अलग से है, ये हो गया और ये हो गया। ये अपना एक्स अक्ष है और ये अपना वाई अक्ष है। एक्स अक्ष का पॉजिटिव डायरेक्शन, ये नेगेटिव डायरेक्शन, ये पॉजिटिव डायरेक्शन, ये नेगेटिव डायरेक्शन, ठीक है। अब आप जरा सा ये समझिए, x बराबर दो पर पाँच कोमा छः का प्रतिबिंब, तो जिस पर प्रतिबिंब बोलेगा वो आपके लिए दर्पण का काम करेगा। अब x बराबर दो गुजरेगा कहाँ से? X अक्ष पर दो इकाई दूरी से y अक्ष के पैरेलल, यही है x बराबर दो, और इसी का प्रतिबिंब आपसे पूछा गया, सॉरी ये है आपका दर्पण। आज इसी आईना पर इस पॉइंट का प्रतिबिंब चाहिए पाँच कोमा छः, मान लीजिए ये बिंदु है पाँच कोमा छः। अगर इस दर्पण पर हमें उसका प्रतिबिंब चाहिए, आज दर्पण इधर है तो कल इधर से होगा। आपको बस ये देखना है कि दर्पण से कितना आगे प्रतिबिंब है, सॉरी वस्तु है, तो दर्पण से कितना आगे वस्तु है, तो आप जानते हैं कि दो की इकाई पर मूल बिंदु से दो इकाई पर तो दर्पण है, जहां तक उस वस्तु की बारी रही तो बिंदु कितने इकाई पर है, पांच की इकाई पर है। तो मूल बिंदु से पांच इकाई पर है बंद बिंदु, तो पूरा पांच में अगर ये दो है तो ये क्या होगा, तीन, यानी ये हो गया तीन। अब अगर दर्पण से तीन इकाई आगे वस्तु है तो दर्पण से तीन इकाई पीछे प्रतिबिंब बनेगा। जब बैक आ रहे हैं तो देखिए कितना आ चुके हैं, दो, आपको एक और पीछे आना है, आ गए, एक और पीछे आ गए हैं। अब आप जहां पहुंचे हैं यहीं पर प्रतिबिंब बनेगा। मैं पूछना ये चाहता हूं कि आप जिस दूरी को माप करके, आज आप दूरी जो माप रहे हैं किस रास्ते, एक्स अक्ष के रास्ते, वाई अक्ष तो ऊपर नीचे होता है, एक्स अक्ष के रास्ते माप रहे हैं, तो यहां से देखिए, यहां से तीन इकाई आगे, तीन इकाई आगे, ध्यान दीजिएगा, अरे यार तीन इकाई आगे वस्तु था, तीन इकाई पीछे प्रतिबिंब होगा। तो हम तीन इकाई पीछे आए हैं, हम तीन इकाई पीछे आए हैं, लेकिन तीन इकाई आए हैं तो हमको ये समझना है कि हम किस पॉइंट के सामने आए हैं। तो आपको कहना होगा कि सर आज आप तीन आगे तीन पीछे जब आए हैं तो मूल बिंदु से एक इकाई आगे आए हैं। आप कितना पीछे आए हैं उससे कोई मतलब नहीं, आप कहाँ आए हैं उससे मतलब है। तो इस बिंदु पर x का मान क्या होगा, माइनस वन, और y, तो y छः वहाँ भी था, y छः यहाँ भी रहेगा। अच्छी बात यह है कि सेकेंड क्वाड्रेंट में भी y पॉजिटिव ही रहता है, ठीक है, x बस नेगेटिव होता है। तो यही हो गया अपना प्रतिबिंब। एक दो और एग्जाम्पल लेंगे, पहले आप इसको लिखिए ताकि आपको ये समझ में आ जाए और आप अच्छे से काम कर पाए। हाँ, अलग से नहीं दर्पण दिया रहेगा, साइन चेंज करके काम चल जाएगा। अलग से दर्पण दिया रहेगा, उस दर्पण पर प्रतिबिंब बनाना पड़ेगा। आप देखिए, मान लीजिए जैसे कि यहाँ है, अब ये आपसे कह दिया कि सर y बराबर दो पर, y बराबर दो पर चार कोमा माइनस तीन का प्रतिबिंब क्या होगा, चार कोमा माइनस तीन का प्रतिबिंब क्या होगा, प्रतिबिंब क्या होगा, ध्यान दीजिए। Y अक्ष है, x अक्ष है। अब बोला क्या है आपसे, कहा है कि सर y बराबर दो, तो ये रहा हमारा मूल बिंदु, मूल बिंदु से ऊपर y बराबर दो, तो y बराबर दो यानी एक ही हो गया दो, तो y बराबर दो पर से ध्यान दीजिए, y बराबर दो कहाँ से गुजरेगा, x अक्ष के समांतर दो इकाई दूरी पर से, यही वो पॉइंट है जो y बराबर दो है, यही जो लाइन है जो y बराबर दो है, ठीक है। तो ये लाइन हमारा y बराबर दो हो गया, लीजिए y बराबर दो हो गया। आज आपका यही है आईना, ये हुआ x अक्ष और ये हो गया आपका y अक्ष। आपका पॉइंट है चार कोमा माइनस तीन, चार कोमा माइनस तीन, यही वो पॉइंट है जो चार कोमा माइनस तीन है। अब ये देखिएगा सर, ये रहा हमारा दर्पण। आप क्या कीजिए, कलई ऊपर से कर दीजिए, कर दिए। अब जरा सा इसको समझिए ध्यान से आप लोग। अब आपको फिर ये देखना होगा कि हमारे दर्पण से कितना नीचे वस्तु है। तो वस्तु की दूरी मापिए, तो मापिएगा तो कहिएगा यहां से यहां दो, आ यहां से यहां, तो देखिए जब x से नीचे आते हैं ना y की ओर, तो x अक्ष से आप गौर करके देखिए कितना नीचे आया है, तीन। तब तो आप यही कहिएगा अरे दाहिना बायां चलते हैं तब x का मान, ऊपर नीचे तो y का मान। तो देखिए ये दो इकाई आ गए, आ यहां से नीचे तीन इकाई नीचे है, तब तो ये हो गया दो और तीन पांच, तो पांच इकाई नीचे वस्तु है तो पांच इकाई ऊपर प्रतिबिंब भी बनेगा। तो पांच इकाई अगर आप ऊपर जाइएगा तो कहाँ पहुंचिएगा, तो नीचे से देखिए मूल बिंदु से दो पर थे और दो से पांच ऊपर जाएंगे तो सात पर, यानी कि यहाँ y का मान क्या होगा, सात। रही बात x की, x का मान चार यहाँ भी है और x का मान चार यहाँ भी रहेगा। जिस दूरी देखिए, जिस रास्ते पर चल के दूरी मापते हैं उसमें परिवर्तन होता है, और जिस रास्ते पे नहीं चलते हैं उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। जैसे ऊपर नीचे जाएंगे तो y में चेंजिंग होगा, x में नहीं, और दाहिना बायां जाएंगे तो x में चेंजिंग होगा, y में नहीं। ओके, चलिए आगे बढ़िए, अगले पॉइंट की ओर चलें। ज्यादा समय आप लोगों का, जल्दी कीजिए, जल्दी। हो गया होगा, ठीक है सर, आगे बढ़ जाइए। आ क्या सर बनेगा, उतना वक्त नहीं है, उतना वक्त में जाएंगे सबको समझ में नहीं आएगा, उतना डेप्थ नहीं जा सकते हैं अभी, टाइम रहता तो हम जाके बताते हैं, ठीक है, उसके लिए टाइम चाहिए। और सब नहीं समझेगा तो मेरे माथे ठिकरा फूटेगा। क्या करें आप ही बताइए, पांच दिन का समय और लें, हैं? जैसा बोलिएगा वैसा करेंगे।
बोलिए जल्दी जी, क्या बोलना है? क्या नहीं सुनना सबका है, सबने पैसा दिया है जी, सुनना है वो सब ठीक है। ध्यान दीजिए, कोई बात नहीं सर। देखिए जानते हैं काफी कुछ हम काफी कुछ हम मिस्टेक करते थे, लेकिन आप लोग हमको काफी कुछ सिखा दिए हैं। हम बच्चे को बहुत बहुत छूट देते हैं, काफी कुछ, लेकिन इसका सबक आज सुबह वाला क्लास में मिला है, ठीक है। और उसका परिणाम ये हुआ है कि अब के बाद जो भी बैच बनेगा उसमें हम ऐसा प्योर प्रोफेशनल रहेगा, काम हुआ निकलते चलिए, इमोशनल वाला काम ही खत्म। क्योंकि इसमें क्या होता है ना कि हम छूने की इजाजत देते हैं, ये लड़का छू लेता है डायरेक्ट ये, ठीक है, इसलिए हाँ अब नहीं, नहीं समझ में आया क्या? नहीं बुझाया? अच्छा ठीक है, ये देखिए x बराबर माइनस तीन, वन टू थ्री, x बराबर माइनस तीन, यही हुआ। एक बिंदु है पाँच कोमा दो, पाँच कोमा दो है, पाँच कोमा दो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा। अब देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसका इमेज हम कैसे बनाते हैं वो जरा समझिएगा। आज अगर हम इसका इमेज बनाने चले गए, इसको और थोड़ा पीछे करना होगा। देखिए वो कैसे, दर्पण यहाँ वस्तु वहाँ है, कलई इधर से होगा, प्रतिबिंब बनाएंगे तो आप यहाँ से वस्तु तक पहुंचिए, ये दूरी तीन है और यहाँ से कितना आगे है पाँच, तो सर ये हो गया पाँच और तीन आठ, तो आप यहाँ से आठ पीछे चले जाइए। अगर आठ पीछे जाइएगा तो यहाँ देखिए मूल बिंदु से तीन इकाई पर दर्पण था, आठ पीछे आ जाएंगे तो कंफर्म माइनस ग्यारह के पास पहुंचेंगे। यानी इस पॉइंट पर जो बिंदु बनेगा x का मान माइनस ग्यारह, लेकिन y का मान वहां भी दो था और y का मान यहाँ भी दो रहेगा, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में भी y पॉजिटिव और सेकेंड में भी y पॉजिटिव, तो आंसर हो जाएगा माइनस ग्यारह कोमा, हाँ माइनस ग्यारह कोमा दो, माइनस ग्यारह कोमा दो। चलिए आगे बढ़िए, तेजी में हो गया, ठीक है। देखिए मैंने एक क्वेश्चन के कारण दो तीन क्वेश्चन बताने की कोशिश किया ताकि आपको समझ में आए। बाकी आप यहाँ आइए, उस रेखा का समीकरण बताइए जो एक्स अक्ष के साथ डेढ़ सौ डिग्री के कोण बनाते हैं और वाई अक्ष पर माइनस पाँच इकाई पर अंतः विभाजित करते हैं। ये देखिए सर, यह है क्वाड्रेंट एक्सिस, एक्स का पॉजिटिव, एक्स का निगेटिव, वाई का पॉजिटिव और वाई का निगेटिव। ध्यान से देखिए, वो लाइन जो y को माइनस, ठीक है, y को माइनस काटती है कितना पर, हाँ y को काटती है माइनस पांच पर, y को माइनस पांच पर काटती है। छोड़िए डायग्राम वग्राम हटाइए, नहीं तो फिर आपको टेंशन हो जाएगा। यहां सुनिए, y अक्ष के निर्देशांक को c से सूचित करते हैं। आज स्लोप जो होता है वो कुछ और नहीं, टेन थीटा ही स्लोप होता है। टेन डेढ़ सौ डिग्री का मान, तो डेढ़ सौ डिग्री का मान हो जाएगा एक सौ अस्सी अब माइनस तीस, और टेन एक सौ अस्सी माइनस तीस माइनस टेन तीस, जो बन जाएगा कितना, minus one by root three.
आपको चाहिए समीकरण तो सुनिएगा, y निर्देशांक, सॉरी y इंटरसेप्ट और अगर स्लोप मालूम रहे तो इक्वेशन बनता है y बराबर mx प्लस सी। तो y बराबर m हुआ ये, x अस्सी कितना हुआ माइनस पांच, एलसीएम लीजिए, रूट थ्री वाई बराबर माइनस एक्स और minus root five, five root three, सबको इस पार ले आइए, x plus root three y अब प्लस फाइव रूट थ्री अब बराबर कितने जीरो। कौन सा हो गया ऑप्शन नंबर ए। ठीक, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, बढ़ जाएं। ठीक, इस पर आइए, देखिए ये क्या लिखा है, रेखा ए बी पर मूल बिंदु से डाले गए लंब चार, लंब का धन एक्स अक्ष के साथ झुकाव 45 डिग्री है, रेखा का समीकरण क्या होगा। ये देखिए, x का पॉजिटिव, x का निगेटिव, y का पॉजिटिव, y का निगेटिव। ये देखिए आपसे कहा उस रेखा का समीकरण बताइए जिस पर मूल बिंदु से डाले गए लंब, लंब का मान है चार और ये लंब एक्स अक्ष के धनात्मक दिशा के साथ कितने डिग्री का कोण, 45 डिग्री का कोण बनाती है। तो बताइए रेखा का समीकरण क्या होगा। तो इस रेखा का समीकरण होगा y बराबर y बराबर, यहां ध्यान दीजिएगा, sorry, x cos theta plus y sine theta बराबर p, x cos पैंतालीस one by root two, y sine पैंतालीस वन बाय रूट टू बराबर कितने, फोर। एलसीएम लेंगे तो x प्लस वाई बराबर होगा फोर रूट टू। इक्वेशन कौन सा, याद रखिएगा मूल बिंदु से डाले, याद रखिएगा उस रेखा का समीकरण जिस पर मूल बिंदु से डाले गए लंब की लंबाई p आ एंगल अगर थीटा रहे बनेगा y x cos plus y sine theta बराबर p। ये जानते हैं किस लाइन का इक्वेशन हुआ है जी? इस लाइन का इक्वेशन हुआ। ठीक है, इक्वेशन का ये विशेष रूप है। अगले सवाल पे आइए, आप इस पर आइए, इसको देखिए, उस रेखा का समीकरण ज्ञात करें, सेम क्वेश्चन है, बना लीजिएगा। ओके, आगे बढ़िए। आपसे कहता है ये दोनों समीकरण एक दूसरे को किस बिंदु पर प्रतिच्छेद करेगी। तो ध्यान रखिएगा, जब दो रेखा एक दूसरे पर एक दूसरे को अगर प्रतिच्छेद करती है तो यही हुआ निर्देशांक किसका, प्रतिच्छेद बिंदु का। अब प्रतिच्छेद बिंदु का जो निर्देशांक होता है सर, वही दोनों रेखा के समीकरण के हल करने से आता है। हाँ, वो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। जो वैल्यू दोनों समीकरण को सेटिस्फाई करे वो भी आंसर होगा, उसमें कोई कोताही नहीं है। ठीक है, मैंने कहा कि दो रेखा एक दूसरे को जिस पॉइंट पर अगर काटेगी, अगर आपको उस पॉइंट का निर्देशांक निकालना है तो दोनों समीकरण को सॉल्व कर दीजिए। एक आपके पास टू वाई प्लस एक्स बराबर फाइव है और एक आपके पास एक्स प्लस टू वाई बराबर चार है। तो, तो मैं कहता हूं ऐसा करिए, मैं कहता हूं ऐसा करिए सर, ध्यान से, आप बस ऐसा करिए, किसी एक को काटने का मूड बना दीजिए, बनाइए। अब ये गया y minus four y minus three y, अब पांच में से आठ गया तो माइनस तीन, y का मान कितने, वन, y का मान वन रखिएगा, x का मान दो आ जाएगा। इसका मतलब है ये पॉइंट कितना हो गया, दो कोमा एक। आप डायरेक्ट दोनों समीकरण में वैल्यू भी डाल सकते हैं, बशर्ते इतना तो ज्ञान आपको होना चाहिए कि दो बिंदु एक दूसरे को अगर दो समीकरण आई मीन दो रेखा एक दूसरे को काटेगी तो उसके कटान बिंदु का निर्देशांक वही होगा जो उस दोनों ही रेखा का, वो दोनों ही समीकरण का हल होगा। और दो समीकरण का जो हल होगा वो दोनों को सेटिस्फाई करेगा, है ना। तो ऑप्शन में किसी भी ऑप्शन को दोनों समीकरण में डालिए, जो दोनों को सेटिस्फाई करेगा वही उन दोनों का हल होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, आगे चला जाए। ठीक, अब ये देखिए सर, यही सब क्वेश्चन एग्जामिनेशन में अब आने लगा है। उस रेखा का समीकरण ज्ञात करें जो दो कोमा तीन और उस रेखा के मध्य बिंदु से गुजरता है जो अंत बिंदु इनके और इनके हैं। देखिए सर, चार कोमा नौ और छह कोमा पांच, कहा ये दोनों ही अंत बिंदु वाले रेखा के एकदम मिडिल पॉइंट से, मिडिल पॉइंट से एक ऐसी रेखा गुजरती है जिस पर एक बिंदु दो कोमा तीन है। ध्यान दीजिएगा, दो कोमा तीन बिंदु वाले, दो कोमा तीन बिंदु वाले, ध्यान रखिएगा, दो कोमा तीन बिंदु से गुजरने वाली रेखा इन दोनों ही बिंदु को मिलाने वाली रेखा के एकदम मिड पॉइंट से गुजरती है। आज मैं अगर आपसे पूछ लेता हूं, इसका यदि हमसे समीकरण मांगा है तो किसी रेखा का समीकरण हम तभी निकाल सकते हैं जब उस पर दो गो बिंदु मालूम रहे, या एक बिंदु तो स्लोप मालूम रहे, या उसका वाई इंटरसेप्ट और स्लोप मालूम रहे, या उसका एक्स इंटरप्ट और स्लोप मालूम रहे। लेकिन यहाँ इंटरसेप्ट की बात तो है ही नहीं, एक पॉइंट मालूम है, एक पॉइंट और मालूम कर लो, तो पॉइंट तो मालूम कर ही सकते हैं। जब ये मिड पॉइंट हो जा रहा है इस लाइन के लिए, तो अगर इस लाइन का मिड पॉइंट है तो मिड पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, x one plus x two by two और y one plus y two by two निकल गया। अब क्या सोचना है, उस रेखा का समीकरण जो दो बिंदु से गुजरती है क्या होगा, हाँ y माइनस वाई वन और y two minus y one, x minus x one और x two minus x one. यही हुआ दो बिंदु से गुजरने वाली लाइन का इक्वेशन। अब ध्यान दीजिए, ये आपका एक्स वन वाई वन का काम करेगा और ये इस वक्त एक्स टू वाई टू का काम करेगा। जरा निकाल लीजिए तो y माइनस वाई वन कितना है, तीन, अब बटा वाई टू और माइनस वाई वन बराबर x और माइनस एक्स वन है दो, अब बटा x two minus x one, यही ना। चलिए काम करिए, तीन थ्री वाई और माइनस नाइन अब बराबर चार से गुना होगा फोर एक्स माइनस एट, सबको उस पार ले जाइए, फोर एक्स अब माइनस थ्री वाई अब प्लस वन बराबर जीरो, यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। Four x minus three y, four x minus three i, four x minus three y और वन अगर इस पार आएगा तो निगेटिव हो जाएगा।
या एक उपाय और कर सकते हैं कि वो जो पॉइंट दिया है ना दो कोमा तीन, उसको समीकरण में बैठा दीजिए और देखिए कौन सा समीकरण उसको सेटिस्फाई करता है। अगर आप वो मान बैठाएंगे दो कोमा तीन तो निसंदेह ही कौन सा समीकरण होगा, बी ही होगा। ठीक है, तो आप चाहें तो डायरेक्ट वो पॉइंट भी बैठा सकते हैं। क्यों? क्योंकि बिंदु से गुजरने वाली लाइन का समीकरण चाहिए, तो जिस बिंदु से गुजरने वाली लाइन का समीकरण चाहिए तो वो बिंदु तो उस समीकरण को सेटिस्फाई करेगा, तो आप तो पुट कर सकते हैं। ओके, चले। जिस बिंदु से गुजरने वाली लाइन का समीकरण चाहिए वो बिंदु दिए गए समीकरण को सेटिस्फाई करेगी। आप इस पैतरे का भी प्रयोग कर सकते हैं। चला जाए, ठीक। क्या हुआ जी? हाँ, ध्यान दीजिए, गाना नहीं आया था, चलल नहीं न, चलल नहीं जाला अब डगरिया हो, चुनरिया में दाग लग गई। हैं, देखो इधर आओ आओ कर रहा है बैठ करके। कम से कम सीखिए आम्रपाली से, नहीं होते हिलता है तो कम से कम ऐसे ऐसे करते रहती है। ध्यान दीजिए, <laughs> ध्यान दें। भोजपुरी कलाकार के बराबर यह खासियत है, नाचने नहीं आएगा तो कुछ नहीं, तनिक कमर झुकाएगा ऐसे, एगो टंगरी ऐसे उठाएगा, एकदम ऐसे ऐसे करते रहेगा। यार कोई और स्टेप ले लो, <laughs> सबका एक ही स्टेप है, चाहे वो खेसरिया से लेके और कोई भी हो। आजकल तनी तनी बॉलीवुड वाला सीखा है, आजकल देखते हैं एकदम ऐसे ऐसे करते रहता है। ध्यान दीजिए, जब जब ये लोग का गाना आता है मूवी में तब तब हम गाना को भगा देता हूं। काहे? इसके डांस से हमको गुस्सा आ जाता है। हाँ देखते हैं आए गाना पर, गाना हम सुनबे नहीं करते हैं। हम जानते हैं सबको गाना जब तक होटबा के ले लिया फलना चिलना नहीं बोले, जब तक नहीं बोलेगा तब तक। हाँ तो क्या, ध्यान दीजिए। अरे कम से कम विधायक का अत्याचार दिखाता है ना, बस हो गया। आप देखो उसको कोई कहानी थोड़े मिलता है, हर उसके मूवी में विधायक रहबे करेगा, हाँ हम मुखिया जी रहबे करेंगे।
विधायक रहेगा, मुखिया रहेगा, पंचायत बैठेगा, है ना। दो गो सीन तो एकदम भोजपुरी में कंफर्म है। आ? एगो रेप का सीन देगा और उसके बाद मुखिया या विधायक से करवाएगा और उसको पंचायत करवाएगा, फलना ठिकाना हो गया, मूवी खत्म हो गया। आइए ध्यान दीजिए, हॉल में जाके हम कभी नहीं देखता हूँ, पैसा बर्बाद है। इससे अच्छा साउथ मूवी देख लेंगे तो पैसा वसूल हो जाएगा। लेकिन क्या करें, बिहारी कलाकार है, सपोर्ट करना पड़ता है। आइए देखिए, हाथों की, अरे फार्मूला नहीं है, देसी तो देसी है, देखना तो है ही है, सपोर्ट कर देते हैं। सुनिए सुनिए, इधर देखिए, एक एक मूवी हॉल जाके देखा था, ससुरा बड़ा पैसा वाला। उस, उस समय हमारा जवानी था, उस समय वो मूवी आया था, अब बूढ़ा गया। आइए देखिए, सरल रेखा ये बिंदु ये से लंब डाला जाता है, लंब की लंबाई क्या होगा? अरे बीच में थोड़ा सा बात कर लिया कि मूड लहरियाल था। अब देखो यहाँ पे क्या कीजिएगा, किसी ना किसी को तो निशाना बनाना पड़ेगा, मजबूरी में खेसरिया को बनाना पड़ गया। हाँ, आम्रपाली को, सॉरी। आए पहले बात कर देते हैं, छोड़िए ना, क्या कीजिएगा, अपना हाल चाल बुरा है, अपना हाल देखेगी नहीं, आ गाना गाएगी, का हो का हाल बा, अरे तेरी के। <laughs> देखो इधर ध्यान दो, अपना जतरा बना नहीं और कहती है चला जतरा से जतरा बना ही लियल जाए। <laughs> ध्यान दीजिए, आइए समझिए सर, एक पॉइंट से जब एक रेखा पर लंब डाला जाएगा तो इस लंब की लंबाई, हंस रहा है बताओ, हाँ लंब की लंबाई देखिए, तो लंब की लंबाई होता है A alpha plus B beta आ प्लस सी और बटे under root A square plus B square. जरा बैठाइए, बोलिए सर, ए, ए कितना है तीन, अल्फा कितना है दो, प्लस बी, बी कितना है चार, बीटा कितना है तीन, आ प्लस सी, तो सी कितना है जी, सी है हमारा दो, और बटे under root A square plus B square, तो तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर। ध्यान दीजिए, ये होगा छः आठ छः चौदह, चौदह दो सुनिए ना, छः छः और बारह छः अठारह, अठारह दो बीस और नीचे पाँच, आंसर चार। मूल बिंदु से डाला जाता है, मूल बिंदु से, तो ठीक है, मूल बिंदु से, मूल बिंदु में अल्फा बीटा जीरो जीरो हो जाएगा, तो वहां सिर्फ सी है ना। हाँ हो गया, चलें, चलिए सर नेक्स्ट, गर्दा उड़ाल दे, चलिए ये बनाइएगा अपने से, ठीक है ना। चलिए अब इस पे आइए। अब देखिए इसमें थोड़ा सा एक मिस्टेक है सर, ये वन को यहां से हटा दीजिए, इस वन को यहां से हटाइए, सिर्फ चार है। और अब देखिए A x, A x plus B Y आप प्लस सी वन बराबर zero, A x plus B Y आप प्लस सी टू बराबर जीरो, ये दो समांतर रेखा के समीकरण हैं। दो समांतर रेखा के समय समीकरण की पहचान है कि ये दोनों एक पार्ट इक्वल दिखेगा, समझ गए, ये दोनों पार्ट इक्वल नजर आएगा। अगर नहीं आया तो कुछ कॉमन आने वाला होगा, कॉमन लेते ही दोनों इक्वल हो जाएगा। और तब आपसे पूछेगा कि दोनों समांतर रेखा के बीच की दूरी क्या होगा, तो समांतर रेखा के बीच की दूरी mod of C one minus C two अब बटे under root A square plus B square. जैसे ही आप काम करेंगे सी वन, हाँ अभी देखिए सी वन सी टू क्या है, सी वन चौदह है और सी टू कितना है चार, अब बटे अंडर रूट ए स्क्वायर तो तीन का स्क्वायर, बी स्क्वायर तो चार का स्क्वायर, ऊपर दस नीचे पांच, आंसर दो। हो गया होगा, चलिए बढ़िए बढ़िए।
अब यहां देखिए, बनाइएगा अपने से, दो समांतर रेखा के बीच दूरी निकालना दीजिएगा। हाँ अब आइए, केंद्रक की बात कर रहा है, त्रिभुज का, त्रिभुज का तीनों शीर्ष दे करके केंद्रक की बात कर रहा है, तो आप अच्छी तरह जान लीजिए कि जो केंद्रक का निर्देशांक है, जो केंद्रक का निर्देशांक है एक्स कोमा वाई, तो केंद्रक का जो एक्स है वो मेरे मित्र A X one B X two और सी एक्स थ्री सेवन, सॉरी ये केंद्रक न है तो केंद्रक में ए बी सी की जरूरत नहीं है, एक्स टू एक्स थ्री अब बटे थ्री, और केंद्रक पर वाई का मान Y one plus Y two plus Y three और बटे में थ्री। सुनिए, अगर बात अंतः केंद्र की की जाएगी, सुनिए अंतः केंद्र की बात अगर की जाएगी तो याद रखिएगा अंतः केंद्र का जो x निकालिएगा वो A X one B X two और सी एक्स थ्री और बटे A plus B plus C, और अंतः केंद्र पर जो y होता है A Y one B Y two और प्लस सी वाई थ्री और बटे A plus B plus C. आगे चलें, ठीक है सर, उसकी कोई जरूरत नहीं, वो नहीं पूछता है एग्जाम में, आपके एग्जाम में नहीं पूछेगा, ठीक है ना। बस अरे बना लीजिएगा ना केंद्रक वाला। आप जानते हैं यहाँ ए बी सी क्या है, जैसे कि ये आपके पास त्रिभुज है, ये आपका एक्स वन वाई वन हो गया, ये आपका एक्स टू वाई टू हो गया और ये आपका एक्स थ्री वाई थ्री हो गया। तो मेरे दोस्त ये देखो, इसको ए कहोगे, इसको बी कहोगे, इसको सी कहोगे। ए के सामने छोटी ए, बी के सामने छोटी बी, सी के सामने छोटी सी। ये पता ए क्या है, ये दोनों बिंदु के बीच की दूरी है। ये बी क्या है, ये दोनों बिंदु के बीच की दूरी है। ये सी क्या है, दोनों बिंदु के बीच की दूरी है। निकाल दीजिएगा, हाँ या ना? जब पूछेगा तो निकाल देंगे ए बी सी, अब बैठा देंगे ओकरा में। क्या सर? आइए, हाँ ये देखिए, एक त्रिभुज के दो शीर्ष दिए हुए हैं। देखिए ये सवाल, ऐसा सवाल एनटीपीसी सीबीटी वन में पूछा है। आप देखिएगा लास्ट में हम सिर्फ प्रीवियस क्वेश्चन टाइप करवाए हैं बीस पच्चीस को, वो बहत्तर के बाद जो क्वेश्चन है ना वो सब प्रीवियस है, उसमें देखिएगा ये भी क्वेश्चन होगा ऐसा वाला। अब दो गो शीर्ष दे दिया, और केंद्रक दे दिया, और तीसरा शीर्ष पूछ दिया। तो सर ऐसा करिए ना, तीसरा शीर्ष को एक्स थ्री और वाई थ्री कह दीजिए। ये आपका एक्स वन और वाई वन है, ये आपका एक्स टू और वाई टू है। आ ये जानते हैं केंद्रक पर एक्स और वाई है, तो आप यही तो पढ़े हैं, केंद्रक पर एक्स का जो मान है वो एक्स टू एक्स थ्री अब बटे कितना थ्री, तो एक्स हो गया है पांच, एक्स वन जानते हैं पांच, एक्स टू जानते हैं माइनस दो, और एक्स थ्री तो निकालना है, अब बटे तीन, काम नहीं हो जाएगा। हैं केंद्रक पर sir Y, Y one, Y two और वाई थ्री और बटे कितना थ्री, तो बोलिए वाई का मान क्या है, तो वाई का मान है छह, वाई वन है चार, वाई टू है चार और वाई थ्री निकालना है और बटे तीन है। आप निकाल के देख लीजिए क्या होगा, अठारह में आठ जाएगा दस, ये पंद्रह में यहां बचेगा तीन ना, तो तीन जाएगा तो एक्स थ्री का मान बारह, तो हो जाएगा बारह कोमा दस, ऑप्शन नंबर ये बारह कोमा दस। गर्दा उड़ाते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। आपको बस अंतः केंद्र और केंद्रक से मतलब है, आप में लंब केंद्र परिकेंद्र नहीं आता है, उतना दूर जाने की जरूरत नहीं है। चलिए आगे बढ़े, ठीक है सर। आप लोग बस एक ही काम करिएगा, शाम वाला जो टेस्ट है ना उसको खाली पकड़ लीजिएगा और घूमते घूमते रोज आइए, और उसमें जो हम क्वेश्चन कराएंगे बस उसी से आ, आ, ये जो क्वेश्चन कर रहे हैं इसको रिवाइज करते रहिएगा, टेस्ट खाली नहीं छोड़ना है। अब देखिए अंतः केंद्र का निर्देशांक पूछ रहा है, कोई बात नहीं है, हम आपको निकाल के दिखा देते हैं। पहली बात, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये वन कोमा जीरो है, ये पांच कोमा जीरो है और ये हमारा वन कोमा थ्री है। अगर आपको अंतः केंद्र चाहिए तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, दो बिंदु के बीच की दूरी से ये निकालना पड़ेगा। अंडर रूट एक्स के डिफरेंस का स्क्वायर, वाई के डिफरेंस का स्क्वायर, पांच आएगा। ये दोनों बिंदु के बीच की दूरी से ये निकालना होगा। एक्स का अंतर लीजिएगा जीरो, वाई का अंतर लीजिएगा तीन, तीन का स्क्वायर नौ, ये आ जाएगा तीन। अब अंडर रूट एक्स का डिफरेंस लीजिएगा चार के स्क्वायर सोलह, वाई का अंतर लीजिएगा तो जीरो हो जाएगा चार। ए के सामने छोटी ए, बी के सामने छोटी बी और सी के सामने छोटी सी। अब ए बी सी निकल गया, तीनों बिंदु मालूम है क्या यार? आ? नहीं निकलेगा। A X one, B X two और सी एक्स थ्री, अब बटे A plus B plus C, यहां से निकलेगा अंतः केंद्र का एक्स। फिर आप y बराबर रखोगे A Y one, B Y two और सी वाई थ्री, और मेरे दोस्त ये A plus B plus C निकल जाएगा या बताना पड़ेगा? आज फिर आइएगा हैं? अब नहीं ना? अच्छा ठीक है, अब कल आइएगा। <laughs> हम रहेंगे यहीं पर, आइएगा तो दो तीन घंटा गैप के बाद बुलाएंगे, सात बजे बुलाएंगे। हाँ ए नंबर ठीक है। अच्छा कोई बात नहीं है, ऑनलाइन खींच देंगे, घरे से देख लीजिएगा। जो आ सकते हैं वो आ जाइएगा, और जो नहीं आ सकते हैं वो नहीं आइएगा। आठ बजे, अरे सॉरी सात बजे। अब देखिए इस सब की जरूरत आपको नहीं है, ठीक है, इस सब को स्किप करिए। हम्म, अब यहां समझिए ये क्या है। तीन रेखा, एक, दो और तीन, तीनों रेखा से बनने वाले त्रिभुज का एरिया क्या होगा? पहले तो आप ये समझिए सर, यहां ध्यान दीजिए, अच्छा, इस रेखा को अक्ष पे कैसे दर्शाइएगा? चौरासी से डिवाइड करेंगे। अगर चौरासी से डिवाइड करेंगे, x बटे अट्ठाईस y बटे इक्कीस अब बराबर कितना, वन। तो लीजिए, आपको ये कहा कि सर मैं काटूंगा x को 28 पर, थैंक यू, मैं काटूंगा y को 21 पर, यानी ये रेखा ऐसे गुजरेगी। ठीक, y बराबर x, सर ये केंद्र से गुजरने वाली रेखा का समीकरण है। पूछिए कैसे है, देखिए मैं दिखाता हूं। जब सर y बराबर अगर x है तब तो x को अगर दो कहूंगा तो y भी दो हो जाएगा, है? X को अगर माइनस दो कहूंगा तो ये भी माइनस दो हो जाएगा, इसको अगर मैं तीन कहूंगा तो ये भी तीन हो जाएगा, इसको माइनस तीन कहूंगा तो ये भी माइनस तीन हो जाएगा। इसका मतलब समझते हैं, या तो ये जो लाइन है या तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट से गुजरेगी या थर्ड से, फर्स्ट से गुजरेगी और थर्ड से गुजरेगी। याद रखिएगा y बराबर x एक ऐसा समीकरण है, क्यों? क्योंकि दोनों प्लस फर्स्ट क्वाड्रेंट, दोनों माइनस थर्ड क्वाड्रेंट, यानी y बराबर x जो रेखा है वो मेरे मित्र ऑलवेज थर्ड और फर्स्ट से गुजरेगी। यही वो समीकरण है जो y बराबर x है। ओके, अब दोस्त मेरे देखो कौन कौन सा रेखा बोला, एगो तो बोल दिया सर ये वाली, तो लो एक हो गया ये वाली, एगो बोला y बराबर x ये वाली, एक बोला y अक्ष, तो y अक्ष तो सर ये है। कहा इन्हीं तीनों से घिरे हुए त्रिभुज का क्षेत्रफल बताइए, इसका क्षेत्रफल पूछा है। आज जानते हैं इसका क्षेत्रफल निकालना हो तो आधार आप जानते हो, बस आपको यहां से ऊंचाई निकाल लेना है, यहां से ये ऊंचाई चाहिए, ये आपका ऊंचाई का काम करेगा। आपको पता ही ऊंचाई कहां से निकलेगा, ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट है ना, ये ये इंटरसेक्शन पॉइंट, तो चूंकि ये जो दूरी है ये एक्स दूरी है, ऊपर नीचे वाई होता है, ये एक्स दूरी है, तो एक्स दूरी है क्या, एक्स, तो यहां वाली एक्स जो है वही आपका हाइट बनेगा। तो ई वाली एक्स आएगा कहां से, ई दोनों के सॉल्यूशन से। तो ई दोनों समीकरण को हल करिए, लीजिए three x plus four y अब बराबर चौरासी। अब हम उतना बड़ा पगला तो है नहीं, हमको तो मालूम है कि y बराबर x है, तो कहे ना जहां जहां, और हमको चाहिए x का मान, और y बराबर x है। अरे भैया एगो समीकरण ये आ एगो समीकरण ये, ये दोनों को हल करना है। तो दूसर का जो समीकरण है वो y बराबर x है, तो क्या करेंगे, y के जगह पर x डाल देंगे। तो y के जगह पर x डाल दीजिएगा तो मेरे मित्र हो जाएगा चौरासी। सेवन एक्स का मान चौरासी हो गया तो x का मान क्या होगा, बारह। लीजिए x का मान कितना हो गया, बारह। अब क्या त्रिभुज का एरिया निकाल दीजिए, ए बी और सी। एरिया त्रिभुज ए बी सी का हो जाएगा एक बटे दो, आधार इक्कीस, ऊंचाई बारह, एक सौ छब्बीस। गर्दा गर्दा कर दीजिए एकदम। हुआ जी, ठीक है, हो गया होगा, बढ़ा जाए। हाँ अब आइए जरा इसको देखिए, ये क्या कहा सर, एक समीकरण, एक समीकरण, दूसरा समीकरण और ये तीसरी रेखा। समीकरण मतलब रेखा, एक रेखा, दो रेखा, तीन रेखा से त्रिभुज बनेगा। और तीनों रेखा से बने त्रिभुज का एरिया क्या होगा? मैं कहूंगा आप इसको क्वाड्रेंट एक्सिस पर दर्शा दीजिए। जैसे ही दर्शाइएगा ये बनेगा x by four plus y by three अब बराबर कितने, वन। इसको चालीस से भाग दे दीजिए तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा x by eight plus y by पाँच और बराबर कितने, वन। फटाफट क्वाड्रेंट एक्सिस पर दिखाइए, क्वाड्रांट एक्सिस पर दिखाइएगा, पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव। पहला समीकरण x को बोला चार पर, y को बोला तीन पर, x को काटेगा चार पे, y को काटेगा तीन पे, तो लीजिए एक समीकरण तो ऐसे गुजरेगा। X को आठ पे, y को पांच पे। ध्यान दीजिए, दूसरा वाला जो है x को आठ पे काटेगा और y को काटेगा पांच पे, तो y को काटेगा पांच पे, मान लीजिए हाँ के काटेगा पांच पे काटेगा, ठीक है। आप जब हम इसको ऐसे गुजारते हैं, ऐसे गुजारते हैं, तो ये लाइन मेरे भाई ऐसे गुजरेगा, ठीक है। अब आपसे क्या बोला है, अभी तो त्रिभुज बनता नजर ही नहीं आ रहा है, तो ऐसा करिए इसको थोड़ा आगे बढ़ाइए और इसको भी थोड़ा आगे बढ़ाइए। कटा, कट गया ना। अब देखो क्या बोला सर, आपसे कहा कि सर एक समीकरण, दूसरा समीकरण और एक्स अक्ष, एक समीकरण दूसरा समीकरण और एक्स अक्ष, इसके अंदर जो बना ये त्रिभुज है, इसी का एरिया चाहिए। अब इस त्रिभुज का एरिया कैसे फाइंड होगा, तो आधार तो जानते हैं, पूरा आठ में ये चार, तो ये भी क्या होगा चार, आधार जान गए चार। बस इस त्रिभुज की ऊंचाई चाहिए। इस त्रिभुज की ऊंचाई कैसे निकालेंगे, कटान बिंदु से इस पर लंब डाल देंगे, यही ऊंचाई का काम करेगा। और सच पूछिए तो ऊंचाई आएगा कहां से, इस कटान बिंदु का जो एक्स वाई होगा, तो यहाँ का जो वाई होगा ना, वाई, वही इसकी ऊंचाई होगा। तो आज उस कटान बिंदु का वाई कैसे आएगा, ये दोनों समीकरण का इंटरसेक्शन पॉइंट है, तो आप दोनों समीकरण को सॉल्व करके एक्स वाई निकाल लीजिए। एक्स वाई का है निकालिए, खाली वाई निकाल लीजिए, ठीक है। तो दोनों समीकरण कहाँ है, एगो three x plus three x plus four y बराबर बारह, एगो है फाइव एक्स आ plus eight y, five x plus eight y बराबर कितना, चालीस। हमको चाहिए वाई, एक्स को काट दीजिए, पाँच से गुना कर दीजिए, तीन से कर दीजिए, यहाँ भी हो जाएगा पाँच से, यहाँ भी हो जाएगा पाँच से, यहाँ तीन से किए हैं, यहाँ भी तीन से और यहाँ भी तीन से, घटा दीजिए। जैसे ही आप घटाइएगा ये पंद्रह एक्स पंद्रह एक्स गया, बीस में से चौबीस गया माइनस चार वाई, और साठ में एक सौ बीस गया तो माइनस साठ, तो वाई का मान कितना पंद्रह। अब y का मान पंद्रह निकल गया, हाइट निकल गया पंद्रह, तो उस त्रिभुज का एरिया क्या बनेगा, जिस त्रिभुज का आधार दिया हो चार और ऊंचाई दिया हो पंद्रह, उसका एरिया हो जाएगा तीस।
आगे बढ़े, ठीक है सर। और भी सब्जेक्ट है ना, और भी सब्जेक्ट पढ़ना है, खाली मैथे तो है नहीं, तो थोड़ा सा उस सब पर भी ध्यान दीजिएगा। अब सर देखिए, यहाँ पर तो एक चतुर्भुज हो गया है। इस चतुर्भुज का एरिया कैसे फाइंड करेंगे? आपके पास एक दो, दो रेखा, एक्स अक्ष हो गया तीसरा रेखा, वाई अक्ष हो गया चौथा रेखा, और चार रेखा से तो चतुर्भुज ही बनेगा। अगर आप गौर से देखें तो क्या हम इसको x बटा पंद्रह और y बटा आठ बराबर वन लिखें? इसको हम x बटा चार और y बटा तीन बराबर वन लिखें। कैसे लिखें समझ में आ गया? ठीक है सर। अब आप फटाफट बैठा दीजिए। जैसे ही आप बैठाएंगे, पहला x को चार y को तीन, x को चार y को तीन, यानी ये ऐसे गुजरेगा। दूसरा x को कहां से, हाँ x को पंद्रह से और y को बिल्कुल y को आठ से, यानी मेरे मित्र ये इस तरीके से गुजरेगा। ध्यान दीजिए। अब आपसे बोला क्या कि सुनिए ना सर, क्या आपसे कह दिया सुनिए, एक समीकरण दूसरा समीकरण x अक्ष और y अक्ष से घिरा हुआ जो क्षेत्र है यही तो चतुर्भुज है। चतुर्भुज का एरिया बताइए। कुछ नहीं करना है, बड़े समकोण के एरिया में से छोटा समकोण का एरिया घटा दीजिए। तो चतुर्भुज का अगर एरिया फाइंड करना है तो एक बटा दो आधार है पंद्रह, लंब कितने आठ, और माइनस वन बाई टू आधार है चार, और लंब कितने तीन, तो हो जाएगा सर पंद्रह ठे एक सौ बीस का आधा साठ, और ये बारह का आधा कितना हो जाएगा छः, आंसर चौवन।
हम उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा। बहुत कुछ कोऑर्डिनेट खींचा गया है ना, बस एगो बच गया है सम सर्कल। उस सर्कल हम सबसे आखिर में पढ़ाएंगे बहुत मजे से, क्योंकि वो आपके लिए थोड़ा नया है। नहीं खींच देंगे, उसमें कुछ कंसेप्ट भी बताएंगे। वो हम सब क्वेश्चन देखे हुए हैं, बस आपको कुछ नहीं सोचना है, ठीक है। हम जब नहीं बताएंगे कुछ तब सोचना है। हो गया होगा, ठीक। हमको लगता है कि जिस चीज में मामला थोड़ा गड़बड़ाएगा हम उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा लिए हैं। आप गेस करिए एक हजार में नहीं लिए हैं। आइए तो है, देखो एक दूसरे का मुंह देख रहा है भाई। <laughs> आइए दे, ध्यान दीजिए, आप टेंशन मत लीजिए। अभी अभी आज, आज तीन तारीख न है, हाँ दो दिन अभी बचा हुआ है मेरे टारगेट से। एक्स अक्ष वाई अक्ष है पक। क्या जी क्या करना है मालूम है? नहीं मालूम। ऐसे करना है जैसे देखिए एक मिनट, अगर आपको कोई चतुर्भुज का चारों पॉइंट दे दिया है तो आपको क्या करना है कि दो बिंदु के बीच की दूरी से पहले तो इसकी चारों भुजा निकालना है, पहले चारों भुजा निकालना है, उसके बाद दोनों विकर्ण निकालना है, ठीक है। बाकी आप खुद समझदार हैं, दो बिंदु के बीच की दूरी तो निकालने आता होगा, तो चारों बिंदु जैसे दिया है बैठा दीजिएगा, दो दो बिंदु के बीच की दूरी से चारों भुजा निकाल लेंगे। आमने सामने भुजा बराबर विकर्ण बराबर नहीं, समांतर चतुर्भुज। आमने सामने की भुजा बराबर विकर्ण भी बराबर आयत, चारों भुजा बराबर विकर्ण बराबर नहीं सम चतुर्भुज, और चारों भुजा बराबर विकर्ण भी बराबर वर्ग। समझ रहे हैं? बस यही चार गो तो है ही है, आर थोड़ी कुछ है। बोल दें, यहां लिख दें, यहां देखिए ए बी बराबर सी डी, ए डी बराबर बी सी, ठीक है। अगर ये बराबर है लेकिन विकर्ण बराबर नहीं है तो ये हो जाएगा समांतर चतुर्भुज।
आमने सामने की भुजा बराबर लेकिन विकर्ण बराबर नहीं तो समांतर चतुर्भुज होगा। दूसरा, आमने सामने की भुजा की लंबाई एक समान, अगर आमने सामने की भुजा की लंबाई एक समान और विकर्ण भी एक समान तो समझ जाइएगा यह है आयत। तीसरा condition, A B, B C, C D और ए डी चारों भुजा बराबर लेकिन विकर्ण बराबर नहीं, तो समझ जाइएगा समचतुर्भुज। और चौथा, अगर ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी और बराबर ए डी, चारों भुजा बराबर और विकर्ण भी बराबर, तो समझ जाइएगा ये किसका शीर्ष है, वर्ग का शीर्ष है। हैं? महक रहा है, कहाँ आयत होगा जी? तो आयत नहीं लिखा हुआ है। हैं? तो आयत में क्या होता है? भुजा बराबर और विकर्ण बराबर, तब ना आयत। समचतुर्भुज और समांतर में विकर्ण बराबर नहीं होता है, वर्ग और आयत में विकर्ण बराबर होते हैं। मुझको इतना सच पूछिए तो हम नहीं सोचे थे कि जल्दी, इतना जल्दी मतलब ये खींचा जाएगा, ये बहुत पेचदार होता है। हैं? अभी आइए ना, अभी बहुत कुछ बाकी है, अभी बाकी है। आइए, हो गया, ओके। ध्यान दीजिए सर, सुनिए ना, कोशिश करिएगा, ये सब आपका काम है। <laughs> आ गया ना? अच्छा, इसको बर्दाश्त करिए, इस पर आइए। सर्कल को भी बर्दाश्त कर रहे हैं। दो बिंदु से गुजरने वाली रेखा का समीकरण बनेगा, कुछ नहीं बोल रहे हैं, पीछे बनाए हुए हैं सर।
हाँ ये है थ्री डी, थ्री डी। जिस तरह से टू डी में x by A plus Y by B बराबर वन करते हैं ना, उसी तरह से इसमें भी एक्स बाई ए, ठीक है, अब प्लस वाई बाई बी अब प्लस जेड बाई सी बराबर वन करना है। तो सर अगर हम छह से भाग देते हैं, अगर हम इसमें छह से भाग देते हैं तो समझिए क्या होगा। छह से भाग दीजिएगा, एक्स बाई टू होगा, और ये देखिए ऐसे तो सर ये हो जाएगा दो तीन, ये हो जाएगा तीन, लेकिन एक काम कर सकते हैं, प्लस वाई बटा माइनस तीन बटा दो लिख सकते हैं, बैक करेंगे फिर वही आ जाएगा। आप प्लस जेड बटे माइनस तीन लिख सकते हैं, फिर करेंगे तो माइनस टू जेड हो जाएगा, बराबर वन। बोलिए एक्स अंतःखंड, वाई अंतःखंड और मेरे मित्र यहां से जेड अंतःखंड। हम क्या किए कुछ समझ में आया? अरे हम अपने फॉर्मूला के हिसाब से हर जगह क्या रखना है, प्लस रखना है, और ऊपर में सिर्फ एक्स वाई जेड रखना है। हो गया सर? ठीक है। सुनिए, कभी कभी एक सवाल ऐसा भी आ सकता है, एक्स वन वाई वन और जेड वन तथा एक्स टू वाई टू और जेड टू के बीच की दूरी क्या होगा? तो घबराइएगा मत, वो जो आप दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालते हैं ना, उसी में एक फॉर्मूला और सटा दीजिएगा, plus Z two minus Z one का स्क्वायर। अंडर रूट कहते नहीं है, X two minus X one का square plus Y two minus Y one का square plus Z two minus Z one का स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, ये थ्री डी में क्वेश्चन आया था कहाँ, जो बच्चा एएलपी का एग्जाम दिया था एलपी और टेक्नीशियन का 2018 में, वहां ही सवाल आ गया था। ठीक है, जहां दो थ्री डी पॉइंट था, दोनों के बीच की दूरी पूछ रहा था। हटा दें, लिख दें क्या, under root X two minus X one का square, Y two minus Y one का स्क्वायर और Z two minus Z one का स्क्वायर। बस रिलाई कर दीजिएगा, उस समय आएगा तो।
ऐप फिगर जरूरी है, बस आगे बढ़िए, टाइम उतना नहीं है सर। अब हमें तीन उंगली दिखाते हैं, समझे में नहीं आएगा। हालांकि टेक्निकल जमाना है, तुरंत बोर्ड पे खोल के दिखा देंगे। देखो सर प्रीवियस क्वेश्चन है, हम दो बिंदु के बीच की दूरी पीछे करवाएं कि नहीं? हाँ, वो एग्जाम से पहले भी करवाए थे। और संजोग देखिए आपको दिखा रहे हैं, डाटा भी लगभग लगभग क्या होता है, इर्द गिर्द ही रहता है। इसको भी छेड़ेंगे नहीं, इसको भी नहीं छेड़ेंगे। ये बता दिए पीछे है, कहां बताएं, झूठो बोल रहे हैं सर। एक्स और वाई के बीच क्या संबंध होगा जिसके लिए एक्स कोमा वाई, जिसके लिए एक्स कोमा वाई इन दोनों बिंदु से समदूरस्थ होंगे। बताए हैं, बट वहां क्वेश्चन कुछ और था। अब ये देखिए एक्स कोमा वाई एक पॉइंट है जो पांच कोमा तीन और चार कोमा छह से इक्वी डिस्टेंस है, इक्वी डिस्टेंस बराबर है। इसको ए कहें, इसको पी और इसको क्यू कह दें तो ए पी बराबर क्या होगा, ए क्यू। सर जब ए पी ए क्यू बराबर है तो उसका स्क्वायर भी आपस में क्या रहेगा, बराबर। तो दो बिंदु के बीच की दूरी एक्स के डिफरेंस का स्क्वायर और वाई के डिफरेंस का स्क्वायर, दो बिंदु के बीच की दूरी एक्स के डिफरेंस का स्क्वायर और वाई के डिफरेंस का स्क्वायर। बोलिए समझते हैं कि नहीं? ये अपना वाई है, जल्दी तोड़िए। A square plus B two A B plus B square, A square plus two A B plus B square, A square plus two A B, A square two A B plus B square, A square two A B plus B square. ध्यान दीजिए, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर गया, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर गया, इधर देखिए दस आठ आ जाएगा, घट जाएगा, माइनस में टू एक्स बचेगा, छः वाई है बारह वाई आ जाएगा, प्लस में छः वाई बचेगा, उसके बाद चौंतीस, इधर आएगा बावन, चौंतीस और माइनस बावन बराबर जीरो। ये क्या बचेगा, minus two x plus six y, बारह में से चार गया आठ, चार में से तीन गया एक, बराबर जीरो।
अगर मैं ये कहूँ कि इनमें से माइनस, हाँ अगर माइनस टू एक्स प्लस सिक्स वाई बराबर अठारह है, माइनस टू कॉमन कर लो यहाँ से, अगर माइनस टू हम कॉमन कर लें, ठीक है, तो यहाँ से एक्स अब माइनस हो जाएगा थ्री वाई अब बराबर कितने, अठारह, इससे काट देंगे इसको, हो जाएगा नौ, तब तो एक्स माइनस थ्री वाई, अच्छा अंदर गुना कर दीजिए माइनस से, तो थ्री वाई माइनस एक्स हो जाएगा, अब बराबर कितने हैं, नौ, ऑप्शन नंबर सी। ज़्यादा टाइम हो जाएगा दोबारा नहीं बुलाएंगे, कल दो टाइम पढ़ लेंगे वो ठीक है, है ना। अरे जाइएगा किचकिचा जाएगा, फिर आइएगा रास्ता में, ऐसे ही इतना देर रहे हैं किचकिचा गए, सुबह में शुरू मेरा भाषण सुन के ऐसे ही किचकिचा गया मियाज। <laughs> क्या कहें, शुरुआती जो है तो होता है ना, जब अपना सेंटर लोग खोलता है कुछ भी चीज में, उसको बड़ा तंग किया जाता है, बड़ा तंग। अब कोई भी होगा, कितनों जेंटलमैन है, आप अंबानी साहब के बगल में अगर फैक्ट्री डाल दीजिएगा तो अंबानी साहब दो ही काम करेंगे, या तो आपको खरीद लेंगे आ नहीं तो आपको नस्ता नाबूद कर देंगे। <laughs> वो कभी नहीं चाहेंगे कि मेरे पैरेलल में एक और कंपनी खड़ा हो जाए, ठीक है। तो बस वही सब बात है और कुछ नहीं है। हाँ सर, ये सब अनंत फनंत हल वाला तो आपको समझ में आता होगा। देखिए तो अनंत हल में क्या बोले हैं, A one by A two, B one by बराबर सी वन बाई। बोलिए ए वन क्या है, ए वन है तीन, आ ए टू कितना है टू ए बराबर बी वन माइनस दो, B two A minus B. हे प्रभु, आगे जाने की कोई आवश्यकता नहीं है, यहीं से रिलेशन पता चल जाएगा। Three A minus three B बराबर माइनस फोर ए, ले आइए सेवन ए माइनस थ्री बी बराबर जीरो, तो सेवन ए बराबर क्या होगा, थ्री बी। ऑप्शन नंबर, अभी आप प्रीवियस ईयर कर रहे हैं, हो गया उधर टाइप वाइज खत्म, अभी प्रीवियस ईयर चल रहा है।
आगे बढ़े, ठीक। देखिए सर, ये केंद्र बिंदु है। अब आप यहां देखिए, एग्जाम में क्वेश्चन आया था एनटीपीसी सीबीटी वन में, त्रिभुज के तीनों शीर्ष दे दिया गया है, देखिए एगो, हाँ एगो पॉइंट दे दिया गया केंद्र बिंदु। तो क्या कहिएगा सर? तो आप कहिएगा सुनिए ना, केंद्रक पर x का जो मान होता है वो x1 plus x two plus x three by three होता है। तो वहां से केंद्रक पर x का मान k, x1 है तीन, y1 है सेवन, सॉरी x1 है थ्री, x2 है सेवन और x3 है दस। अब बटा कितना, तीन से इधर गुना होगा तो थ्री के, अब बराबर इधर क्या हो जाएगा, माइनस फोर प्लस दस सिक्स, के का मान कितना, समझ में आ रहा है? ठीक, आगे बढ़ा जाए, ओके। हाँ देखिए क्या कह रहा है, ये कह रहा है कौन सा समीकरण y अक्ष के समांतर एक रेखा है। सर यहां सुन लीजिए, यहां सुनिए सुनिए, जब पूछ दिया है तो बताना मेरा धर्म है। ये सुनिए, अगर x अक्ष के समांतर बोला तो y बराबर समथिंग होगा, अगर y अक्ष के समांतर बोला, y अक्ष के पैरेलल बोल दिया तो ये x बराबर समथिंग होगा। अगर y अक्ष के समान, सुनिए, x के पैरेलल बोलेगा y बराबर समथिंग, और y के पैरेलल बोलेगा x बराबर समथिंग। काहे? काहे कि y के पैरेलल जब जाएंगे ना तो x दूरी तय होता है, इसलिए बराबर x का कुछ मान होगा। और जब x के पैरेलल जाइएगा ऊपर या नीचे तो y दूरी तय होगा, इसलिए y बराबर समथिंग होता है। तो बोला y अक्ष के पैरेलल तो x बराबर समथिंग होगा, x बराबर समथिंग ना एकरा में है ना एकरा में है ना ही एकरा में है, सिर्फ एकरा में है। कैसे देख लीजिए, टू एक्स इधर लाइएगा थ्री एक्स, थ्री एक्स बराबर वन, एक्स बराबर एक बटा तीन। अब ये बोले हैं x बराबर a जो है y अक्ष के समांतर रेखा का समीकरण है, x बराबर a y के पैरेलल, तो y के पैरेलल कौन होगा, जिसमें x का कुछ मान आएगा। क्या सर याद रहे, y अक्ष के पैरेलल सिर्फ x का मान, x अक्ष के पैरेलल सिर्फ y का मान। ओके नेक्स्ट, क्या मैं चौथा निर्देशांक निकालने नहीं दिया हूं? समांतर चतुर्भुज का चौथा निर्देशांक निकालना सिखाए हैं ना, जिसमें मिड पॉइंट निकाले थे एक विकर्ण से और दूसरा विकर्ण निकाल दिए थे। निकालिएगा ही, पीछे बताए हैं। हाँ आप सुनिए, आपसे कहा गया एक कोमा पांच से पास करती है लाइन, लेकिन ये जा करके एक ऐसे लाइन पर लंब हो जाती है जिसका समीकरण x minus Y minus पांच बराबर जीरो है। तो बताइए इसका समीकरण क्या होगा। पहले तो सर सुन लीजिए, यहां ध्यान से सुनिए। एक बिंदु से गुजरने वाली लाइन का इक्वेशन तभी निकलेगा जब हमें इसका स्लोप मालूम रहेगा। जब तक इसका स्लोप नहीं मिलेगा तब तक हम नहीं निकाल पाएंगे। अब इसका स्लोप निकालने के लिए आज हमें इसका स्लोप निकालना पड़ेगा। अगर ये स्लोप मिल गया, जब दो रेखा एक दूसरे पर लंब हो तो स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन होता है, यानी वैसी स्थिति में m1 और m2 किसके बराबर होगा, माइनस वन के। और सर इसका स्लोप तो निकालिए सकते हैं, माइनस में x का गुणांक अब बटे y का गुणांक कुछ नहीं तो माइनस वन है। अरे समझ में नहीं आता है, माइनस में x का कोफिशिएंट अब बटे में y का कोफिशिएंट, तो आप ही देखिए निगेटिव x का कोफिशिएंट है वन और y का कोफिशिएंट तो माइनस वन है ही है, कितना हो गया, वन हो गया। है क्लियर है क्या? तो क्लियर है तो ठीक है। M2 निकल गया, m1 into minus one बराबर माइनस वन, तो m1 बराबर क्या हो गया, माइनस वन। रखिए m1 बराबर आ गया है माइनस वन। आप क्या सोचना है, पॉइंट भी मिल गया, स्लोप भी मिल गया, इक्वेशन क्या होगा, y minus y one, y minus y one बराबर m into x minus x one. तो y minus Y one देखिए पांच, m है minus one, x minus x one कितना है वन। ले आइए सबको इस पार, x हो जाएगा प्लस y हो गया, माइनस पांच उधर से आएगा माइनस वन हो जाएगा माइनस छः, x plus Y minus छः यानी x plus y बराबर छः, माइनस छः को इस पार ले प्लस छः हो जाएगा। क्या सर देखिए मेरी कोशिश रहा है, अभी आपको कुछ और देना है, चार क्लास और लेंगे, कल परसों दोपहर में और शाम में, परसों शाम में हम आपको बाय बाय कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद ढाई सनी पाँच सौ रुपया देकर टेस्ट में ज्वाइन कर जाइएगा। <laughs> अरे डेढ़ सौ रुपया मंथली है, देख, और जो कर चुके हैं वो कंटिन्यू रहिएगा, नौकरी दिला के छोड़ेंगे, math से नहीं छूटेगा, खेल जाएंगे खून पे। ध्यान दीजिए, देखिए वो हम नहीं बता सकते हैं। जो लड़का पहले से कुछ पढ़ा लिखा है उसको ज्वाइन करने की कोई जरूरत नहीं है। जो लड़का काफी दिनों पढ़े लिखे हो गया, बीच में मान लीजिए बीपीएससी या फिर दरोगा में लग गया, बिल्कुल ही एकदम सफाया हो गया, तो उस सबको ज्वाइन करना चाहिए, ठीक है। और जो रेलवे की तैयारी कर रहा है यानी उसका math अच्छा है, तो फिर उसको ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है, उसको चुपचाप मेरा टेस्ट सिर्फ ज्वाइन कर लेना चाहिए, ठीक है। और उतने में हम निकाल देंगे। दो गो टेस्ट, एगो रेगुलर वाला आ एगो होल वाला, ठीक है। तो दोपहर में होल वाला चलेगा, एकदम गर्दा उड़ान, दोपहर में होल वाला चलेगा। हाँ एक बात है कि दोपहर में अब अच्छा आप लोग ये सोचते हैं क्या कि DSCUSSION कराने के लिए काफी उम्रदराज टीचर होना चाहिए क्या? हैं बोलिएगा तो फिर हम बुढ़ाऊ बुढ़ाऊ को मंगाएंगे, है ना। तो हमको नहीं लगता है कि उम्र दराज फुम्र दराज से कुछ फर्क पड़ता है, कलम में दम होना चाहिए। लड़का कुछ बोले पूछे तो गरियाइए नहीं, उसको समझाइए, है ना। बस कलम में दम है तो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ सुनिए, त्रिभुज एक ऐसा त्रिभुज है जिसके शीर्ष क्रमशः इतने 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 हैं। यदि त्रिभुज बिंदु ए पर समकोण है तो ए का मान क्या होगा? बहुत अच्छा है। यहां देखो मेरे दोस्त, अब बच्चा तो हो नहीं है, अब बच्चा तो है नहीं, आपको कह दिया कि ए पर समकोण है, हैं तो ए पे समकोण है। सुनिए ना, आई हमारा ए कोमा पांच है, आई हमारा माइनस पांच कोमा पांच है। सुनिएगा सुनिएगा, ये हमारा माइनस पांच कोमा पांच है। तो पता है आपको, जैसे ही हम ये जीरो कोमा जीरो देखे ना, बाँछें खिल गई। काहे? अच्छा बेटा तू मूल बिंदु है, तुरंते दिमाग काम कर गया, मूल बिंदु है, बस तुरंत फिगर उस अनुसार बना दीजिए। लीजिए मूल बिंदु है, अगर मूल बिंदु है तो जीरो कोमा जीरो, ये तेरा ए है, एगो है ए कोमा पांच, दोनों पॉजिटिव है ना, ए कोमा पांच कहीं फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, कोई बात नहीं। और माइनस पांच कोमा पांच तो है देखिए माइनस पांच कोमा पांच कहीं ना कहीं इधर होगा, यस और नो। तो देखिए मेरे दोस्त यही आपका समकोण त्रिभुज है, यही आपका समकोण है। कोई आवश्यकता नहीं है ऐसे डायग्राम बनाने की, कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन बावजूद इसके भी अगर आपने बना लिया है तो कोई दिक्कत भी नहीं है। ये बी है और ये सी है। मैं सिंपल बात कहता हूं, अगर ये समकोण त्रिभुज है तो कंफर्म है कि पाइथागोरस थ्योरम दौड़ेगा। तो पाइथागोरस थ्योरम दौड़ेगा, अगर मैं इन दोनों के बीच की दूरी निकालूं, मतलब क्या, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर, हाँ या ना? अरे ठीक है ना जी। या बोलिए, या जब ये दोनों एक दूसरे पर लंब है, इसका स्लोप m1 आ इसका स्लोप m2, और बोलिए स्लोप का गुणनफल होगा माइनस वन। यह भी तो हो सकता है क्या साहब, लंब है ना एक दूसरे पर। तो चलिए इसका स्लोप क्या होगा, इसका slope y2 minus y one पांच minus zero, x two minus x one a minus zero into इसका स्लोप निकालिए y two minus y one पांच, x two minus x one तो हो जाएगा माइनस पांच बराबर माइनस वन। अब देखो जी, सबसे पहले ध्यान से, ये हमारे पास 25 आ ए गुना माइनस पांच, माइनस पांच ए इंटू माइनस वन तो हो गया फाइव ए, तो ए का मान क्या हो गया, क्या जी? अब लगे पाइथागोरस लगाने, माथा खराब करने। नब्बे गुण है, कितना है, निन्यानवे गो है, अच्छा ठीक है। शाम में आइएगा, थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्रिक इनवर्स वगैरह ये सब चीज करा देंगे। हाँ सॉरी कल, आज शाम में थोड़ा सजा देंगे आपका क्वेश्चन और ले लेके। हाँ जाइए ना, कोई बात नहीं, ऐजे एजस लगा लीजिए ना, ऐजे फोन धरा लीजिए, उतना बाहर जाकर क्या बतियाना। आइए, अरे आगे चलें। हाँ हम लोग मॉडर्न जमाने के मॉडर्न टीचर हैं, तो उतना थोड़ी सोचते हैं। हाँ अब इसको समझिए, बिंदु ये और ये को मिलाने वाली रेखा के लंबवत और इस बिंदु से गुजरने वाली रेखा का समीकरण क्या होगा। वाह, देखिए तो आपसे कहा माइनस पांच कोमा छह और माइनस छह कोमा पांच, कहा इन दोनों बिंदु के लंबवत यानी इस पर लंब और दो कोमा तीन से गुजरने वाली लाइन का समीकरण क्या होगा। सर अभी कुछ देर पहले यही क्वेश्चन था, लेकिन उसमें इसको मिड पॉइंट कहा था। आप देखे होंगे मध्य बिंदु से हम ये पॉइंट निकाल लिए थे और दो बिंदु से गुजरने वाली रेखा का समीकरण निकाल दिए, लेकिन ये थोड़ा होशियारी खेल दिया, कहा ये दोनों बिंदु को मिलाने वाली रेखा पर लंब लेकिन गुजरे दो कोमा तीन से, उसका समीकरण क्या होगा। तो साहब आज अगर इसका समीकरण पूछेगा ना तो फार्मूला फिर वही होगा, फार्मूला फिर वही होगा y माइनस वाई वन बराबर m into x minus x one, लेकिन इसके लिए हमें इसका क्या निकालना पड़ेगा, स्लोप निकालना पड़ेगा। तो साहब उसका स्लोप आज ऐसे नहीं निकालिएगा, ये दो रेखा लंब है एक दूसरे पर, तो आप निकाल दीजिए इसका स्लोप। तो बोलिए सर दो बिंदु से गुजरने वाली रेखा का स्लोप क्या होगा, y two minus y one, तो पांच माइनस छह आ एक्स टू आ माइनस एक्स वन, तो माइनस माइनस प्लस, ऊपर माइनस वन नीचे माइनस वन क्या होगा वन। क्या ही सोचना है, जब रेखा एक दूसरे पर लंब होगा तो स्लोप का प्रोडक्ट क्या होगा माइनस वन। एम वन का मान क्या होता है वन, और एम और बराबर क्या हो गया माइनस वन, एम बराबर हो जाएगा माइनस वन। तो देखिए यहाँ पे इसका स्लोप आपका हो गया माइनस वन। आप क्या सोचना है, यही फॉर यही आपका एक्स वन वाई वन की भूमिका में आएगा और ये आपका स्लोप होगा, क्योंकि आपको इसी लाइन का समीकरण चाहिए। तो y माइनस वाई वन कितना है तीन, अब बराबर m x minus x one कितना दो, y माइनस तीन बराबर माइनस एक्स अब प्लस दो। अब देखिए x इधर आएगा, x प्लस वाई माइनस तीन उस पार जाके प्लस तीन होगा। बोलिए समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये आंसर होगा, माइनस पांच इस पार आएगा प्लस वन जाएगा। सर ये सब आपके एग्जाम का पूछा हुआ सवाल था जिसको हम लेकर के आराम से सॉल्व कर दिए हैं। बढ़ते रहिए।
पचास क्वेश्चन चुनेंगे सर मेंसुरेशन में और ओकरे सिर्फ कराएंगे। मेंसुरेशन में सर था पता नहीं है, कोई कितनों सेलेक्ट कर लेगा, मेंसुरेशन बहुत बड़ा दरिया है। फिर भी हम कोशिश करेंगे कि चार चार पाँच पाँच क्वेश्चन हर सेक्शन से लेते हुए आपको करा दिया जाए और वही क्वेश्चन चयन करेंगे जो आपके एग्जामिनेशन में आता है। साहब क्या करिएगा, है ऐसे थोड़ी ना होगा। यहां देखिए स्ट्रक्चर, अगर कोई त्रिभुज है आ किसी त्रिभुज के तीनों निर्देशांक दे दिया है, एक मिनट, सिर्फ उतने से काम नहीं चलेगा प्रभु, यहां ध्यान दीजिए। देखिए सबसे पहले तो तीनों भुजा निकालना है, फर्स्ट कंडीशन। अगर ये तीनों इक्वल है तब तो समबाहु हुआ, अगर दो गो भुजा इक्वल है आ एक इक्वल नहीं है, एह समद्विबाहु कहने से पहले ये दोनों बराबर भुजा के वर्गों का योग अगर तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर हो गया तो ये होगा समद्विबाहु समकोण, समद्विबाहु समकोण। या अगर बराबर भुजा के वर्गों का योग यदि इसके बराबर नहीं हुआ तब ये होगा सिर्फ समद्विबाहु। सिर्फ दो भुजा बराबर रहने से डायरेक्ट समद्विबाहु मत बोल दीजिएगा, पाइथागोरस टेस्ट भी कर लीजिएगा। अगर दो, दो भुजा बराबर अब पाइथागोरस का पालन कर रहा है तो क्या बोलिएगा? आ? हाँ, समद्विबाहु समकोण। लेकिन दो भुजा बराबर अब पाइथागोरस का पालन नहीं किया तो क्या होगा? समद्विबाहु। ठीक उसी प्रकार अगर तीनों भुजा बराबर नहीं हुआ तो विषमबाहु कहने से पहले पाइथागोरस टेस्ट करिएगा। यदि किन्हीं दो भुजा का योग, किन्हीं दो भुजा का योग तीसरी भुजा के बराबर हो गया तब तो ये होगा समकोण त्रिभुज। लेकिन, लेकिन अगर किन्हीं दो भुजा का योग तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर नहीं हुआ तब कहिएगा विषमबाहु त्रिभुज।
विषमबाहु कहने से पहले पाइथागोरस टेस्ट करना है, और समद्विबाहु कहने से भी पहले पाइथागोरस टेस्ट करना है, याद रखना है। क्या सर बढ़ा जाए? धन्यवाद। आप क्या चाहते हैं? Height and distance, inverse trigonometry. हाँ सर, इसमें बराबर भुजा का वर्ग करना है। बराबर भुजा के वर्गों का योग तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर होना चाहिए। ओकरा में किसी भी दो भुजा का वर्ग, ठीक है, जैसे ही जरूरी नहीं ए बी और बी सी होगा, यहां पर ये बी सी और ए सी का स्क्वायर देखना है ए बी के बराबर है। हाँ, एस ए बी और ए सी का स्क्वायर देखना है बी सी के बराबर है, किसी भी दो भुजा का स्क्वायर। लेकिन इसमें क्या है, ओनली बराबर भुजा का स्क्वायर। यस और नो? अरे समझ रहे हैं? यहां किसको इसको स्क्वायर करिएगा, बराबर भुजा को स्क्वायर करके जोड़ दीजिएगा, तीसरी भुजा के वर्ग के बराबर देखिएगा होता है कि नहीं। साहब एरिया निकाल दीजिएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एरिया निकाल लीजिएगा। ए साहब ये एक एच डब्ल्यू आपके लिए है। बोलिए मूल बिंदु से निकलेगा? अरे मूल बिंदु से समीकरण की दूरी निकलेगा? नहीं निकलेगा। आप जो बोले थे यही वो क्वेश्चन है। हाँ सुनिए, है, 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 देखिए इधर रास्ता में खूब बताइए, कोई दिक्कत नहीं, तनिए इधर रुकिए हजूर। हाँ फोर एक्स थ्री वाई, अरे यार मूल बिंदु देख रहे हैं कैसे डाइवर्ट हो जा रहा है, जीरो कोमा जीरो से गरिया रहे हैं क्या? पैसा ठगा गया? अरे पैसा ठगा गया क्या? हाँ ठीक है, ठगा गया तो बोलिएगा। ये मुसल्लापुर हाट है, यहाँ पर बोलियो देगा लेका। हम बहुत कुछ देखा हूं यहाँ पर, बड़ा अलर्ट रहता हूं। मूल बिंदु से इस रेखा के बीच की दूरी चाहिए। सर आपको ये पता होगा, ये दूरी कुछ और नहीं, A alpha plus B beta plus C और under root A square plus B square. बैठाइएगा हजूर, अगर ए अल्फा जीरो है और बीटा जीरो है तो कहानी खत्म है। सी है छः, ए स्क्वायर बी स्क्वायर करिए, ऊपर छः हो गया और नीचे चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर हो जाएगा छः बटे पाँच। और इसके बाद कौन सा क्वेश्चन लास्ट सर्कल है। सर्कल क्वेश्चन लगता है कुछ ज्यादा उठा लिए क्या? सब पूछा हुआ उठा लिए। अच्छा ठीक है, ठीक है सर, जाइए, आज जाइए, कल आइएगा। कितने बजे? साढ़े बारह बजे, ठीक है, साढ़े बारह में आइएगा। आज शाम में, आज आप छोड़ दीजिए, कल सुनिए, पहले ही तो इसका दुकान ही खत्म है, पहले कल के बारे में बता देता हूं। कल पढ़ाऊंगा। देखिए ये हाइट एंड डिस्टेंस से 10 से 12 क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। उसके बाद इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री से 10 क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। और इसके बाद जियोमेट्री, जियोमेट्री से 50 क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से कल मेरा प्रयास रहेगा कि 70 से 80 क्वेश्चन हम दोनों शिफ्ट में खींच डालें, ठीक है। आ, आ, परसों दोनों टाइम मेंसुरेशन बाबाई कर देंगे, ओके। आ, देखेंगे सेकेंड शिफ्ट में एकरे में होगा तो आ, 10 से 15 क्वेश्चन सीआई भी करा देंगे और ठीक है। तो कल इसी का क्लास होगा। हाँ सर, पीडीएफ भी मंगवा देंगे। तो क्या करें सर, आदमी जो है ना, आदमी है ये नहीं है, और हम अकेले पड़ गए हैं कुछ दिनों से। आज और कल में आदमी आएगा, यही थोड़ा सा परेशानी है। आज मेरा टाइपिस्टो धोखा दे दिया, आना था ये भी नहीं किया, अब फोन किए उठे भी नहीं किया। वो कल आएगा जानते हो क्या बोलेगा, सर कल हमारा माथा में दर्द कर रहा था।